अगर आप कोई ऐसा Sharbat ढूंढ रहे हैं जो शरीर को ठंडक देने के साथ साथ आपको हेल्थ बेनिफिट भी दे, तो इससे बेहतर Sharbat आपको कोई और मिल ही नहीं सकता। तो चलिए Sharbat बनाना स्टार्ट करते हैं। Sharbat बनाने के लिए हमें जो चीज़ चाहिए वो है गोंद। अब आप कहेंगे गोंद तो लड्डू बनाने में काम आती है, तो नहीं, मैंने यहाँ पे दो तरह के गोंद लिए हैं, दोनों की ही तासीर अलग-अलग होती है। ये है gond katira, जिसकी तासीर ठंडी होती है, इसे हम गर्मियों में यूज़ करते हैं, जिसे हम Sharbat बनाने में इस्तेमाल करेंगे। gond katira को जब आप देखेंगे तो इसमें चमक कम होती है और ये है गोंद जिसे हम लड्डू बनाने में यूज़ करते हैं। तो देखिए इस गोंद में थोड़ी सी चमक होती है, इसकी तासीर गर्म होती है, इसीलिए हम इसे सर्दियों में यूज़ करते हैं लड्डू बनाने के लिए। अब हमें कैसे पता चले कि ये गोंद कौन सा है, तो उसके लिए यहाँ पे मैं दो कटोरियाँ ले रही हूँ और इसमें हम थोड़ा सा गोंद डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने gond katira के दो छोटे-छोटे पीस डाल दिए हैं और दूसरी कटोरी में गोंद के दो छोटे पीस डाले हैं। अब इसमें हम पानी डाल देंगे दो से तीन चम्मच और इनको हम भिगो के दो घंटे के लिए रख देंगे। लड्डू बनाने वाला गोंद हो या gond katira हो, ये दोनों ही हमारे शरीर के लिए अच्छे होते हैं, बट ये है कि आप इसे सही समय पे यूज़ करें। तो देखिए दो घंटे हो गए हैं, मैं आपको दिखाती हूँ सबसे पहले gond katira. तो देखिए हमने इसको भिगो के रखा था और ये इस तरह से जेली फॉर्म में हो जाता है। ये देखिए इस तरह से ये जेली बन गई है, इसे ही पता चलता है कि ये gond katira है। और जो गोंद होता है लड्डू में डालने वाला, इसे हम पानी में भिगो के रखेंगे तो ये डिज़ोल्व हो जाएगा। तो आप इस तरह से घर में ही पता लगा सकते हैं कि ये कौन से गोंद हैं, gond katira है या लड्डू में डालने वाला गोंद है। अब मैं यहाँ पे gond katira के कुछ छोटे-छोटे पीसेस लिए हैं। अगर पीस बड़े हों तो आप उसे तोड़ के ही भिगोएं। अब इसे मैं भिगो दे रही हूँ, दो घंटे के लिए हम इसे भिगो के रखेंगे। और मैंने यहाँ पे थोड़े से चिया सीड लिए हैं। देखिए चिया सीड इस तरह से छोटे-छोटे काले दानों में होते हैं, इसकी तासीर भी ठंडी होती है। जिस तरह से अलसी के बीज सर्दियों में खाए जाते हैं, चिया सीड गर्मियों में खाए जाते हैं। इसमें भी ओमेगा थ्री होता है और ये हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छे होते हैं। तो इसे भी हम भिगो के साइड में रख देते हैं दो घंटे के लिए। तो यहाँ पे दो घंटे हो गए हैं। गोंद कतीरे के दो से तीन चम्मच एक गिलास में डाल देंगे। और ये देखिए चिया सीड भी इस तरह से जेली फॉर्म में हो जाती है, इसके भी दो से तीन चम्मच ग्लास में डाल देंगे।
अब इसमें डालेंगे आइस क्यूब और इसमें डालेंगे अपनी पसंद से कोई भी शरबत, या आप इसमें सिर्फ पानी डाल के, नींबू डाल के भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी भी डाल दिया है और इसे हम अच्छे से अब मिक्स करेंगे। तो देखा आपने, गोंद कतीरा और चिया सीड का शरबत बनके तैयार हो गया है, जो हमें ठंडक तो देगा ही, साथ ही इसमें ओमेगा थ्री भी है और गोंद कतीरा की वजह से ये हमारी हड्डियों के लिए भी बहुत अच्छा है। ये शरबत आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में से शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Till then thank you for watching and take care.